तो यहां पर मैंने लिए है हरी लाइची इसके साथ ही मैंने लिए है शक्कर तो जितनी हमें हरी लाइची लेनी है उतनी ही हमें शक्कर भी लेनी है सेम रिश्यू में हमें शक्कर और इलाइची लेनी है तो ये जो हरी इलाइची आप देख रहें लगबख 50 ग्राम की करीब है इसको हमें सबसे पहले ड्राइ रोस्ट करना है तो बिना छिलका उतारें यहाँ पर हम हरी इलाइची का पाउडर बनाने वाले हैं जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में डाल दिया है हरी इलाइची और इसको मैंने इस तरह से रोस्ट करना है बिल्कुल low medium flame पर आप इसे रोस्ट करें और लगबख 2 मिनट तक हम इसे रोस्ट करेंगे ऐसा करने से क्या होगा जो छिलका है हलका सा सिख जाएगा और जो इसके अंदर मॉश्चर होगा छिलके में जो भी मॉश्चर होगा वो पूरी तरीके से उड़ जाएगा इस तरह से रोस्ट करने के बाद में हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा कर लेंगे जब इसका टेंपरिचर एकदम नॉर्मल हो जाएगा उसके बाद में इसको मिक्सी के जार में डालकर हम पीसेंगे तो इस तरह से आख करने पर हमें इलाइची के बिल्कुल भी छिलके नहीं उतारने पड़ेंगे और बहुत ही अच्छा हमारा बेना चिलका उतारे लाइची का पाउडर घर में बनकर रेडिय आपको मिल जाएगा साथी खुश्बू भी बहुत लंबे समय तक बनी रहेगी तो यह देखिए इलाइची हमारी नॉर्मल टेंपरिचर आ चुकी थी अब मैंने इसको मिक्सी के जार में डाल दिया साथी मैंने इसमें चीनी भी डाल दी और इसको हम पल्स करते हुए पीस लेंगे बिल्कुल बार वक्तिवड़ और नहीं इसकी खुश्बू जाएगी आप इसको चाय में उपर से डाल सकते हैं चाय में उपर से डाल सकते हैं तो फ्रेंड्स बनाईए घर में घरी लाइची का। पावडर कैसी लगी रेशेपि लिखकर बताइएगा रेशेपि अक्शी लगए तो